जय हिंद, नमस्कार, वंदे मातरम सभी स्टूडेंट्स को वेलकम है आपका तरुणा डिफेंस एकेडमी के यूट्यूब चैनल में। बहुत सारे स्टूडेंट्स के कमेंट बॉक्स में, व्हाट्सएप पे और इंस्टाग्राम पे एक ही सवाल है कि क्या हम जो है एज क्राइटेरिया अग्निवीर का, आर्मी का जो रखा गया है उसके अंदर आते हैं या नहीं। आपको मैं यहाँ पे काउंट करना सिखाऊंगी कि एज काउंट कैसे करते हैं फटाफट से, ठीक है। छोटा सा वीडियो होने वाला है, जल्दी से लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे आप देखिए, एक बार आपको पता हो तो साढ़े सत्रह से लेकर इस साल ट्वेंटी थ्री की एज जो है आर्मी में रखी गई है, अग्निवीर में रखी गई है, ठीक है। वरना ये कितनी होती है, इसमें ट्वेंटी वन होगी हमेशा। इस साल दो साल की छूट दी है, छूट देने के बावजूद भी कुछ बच्चे इससे बाहर हो रहे हैं, ठीक है। तो बच्चों ने और छूट मांगने के लिए यहाँ पे याचिका दायर की हुई है, टोड वापस लेने के लिए, उनका बचा हुआ एग्ज़ाम करवाने के लिए, ये सभी कश्मकश चल ही रही है। उसके बीच में फॉर्म अप्लाई होना यहाँ पे शुरू होने वाले हैं एक जुलाई से, वो सारी जानकारी आपको पहले ही दे दी गई है। तो यहाँ पर देखेंगे, हम आपको सबसे पहले बताएंगे कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में एज लिमिट क्या है और जो है ये किस तरह से हम काउंट करेंगे हमारी एज। देखो, सबसे पहले यहाँ देखेंगे कि जो रिक्रूटमेंट ईयर है, यहाँ पे देखिए आप, तो ये है एक अप्रैल से इकतीस मार्च के बीच में रहता है, ठीक है। और जो एज होगी वो कब काउंट होगी, first day of the month of October, ठीक है। अक्टूबर के पहले दिन से काउंट होगी, मतलब एक अक्टूबर से, ठीक है। ये यहाँ पे पहले का इक्कीस ईयर था, अब दो बढ़ा दिया है तो ये ट्वेंटी थ्री ईयर हो गया है, मतलब एक अक्टूबर दो हज़ार बाईस से हमको देखना है। मोटे तौर पर बात यही है, ये यहाँ पे आप देख लीजिए, ठीक है। ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपका था। अब देखेंगे कि कैसे कैसे करना है। इसके दो तरीके हैं, या तो आप खुद निकाल सकते हो या फिर ये है कि आप गूगल कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले आप इस तरह से लिखें, दिन, माह, वर्ष। अब एज, ये क्या लिखनी है आपको, तारीख क्या दी आर्मी ने यहाँ पे, एक अक्टूबर। अक्टूबर कौन से महीने है, दस मह-, दसवां महीना, तो दस साल कौन सा है, बाईस है, तो दो हज़ार बाईस, एक अक्टूबर दो हज़ार बाईस। नीचे आपको आपकी डेट ऑफ बर्थ दिखनी है, जैसे मैं लिख रही हूँ दस नौ उन्नीस सौ छियानवे है मेरी, पर मैं एक बार यहाँ पे उन्नीस सौ निन्यानवे लिख रही हूँ ताकि आप लोग थोड़ा सा समझ पाएँ, आपकी एज के अकॉर्डिंग मैं इसको लेके आ रही हूँ। तो यहाँ पे 10 सितंबर 1999 मैं यहाँ लिख रही हूँ, तो इसमें आप देखेंगे दिन में से आपको दिन वाला घटाना है, ठीक है, माह में से आपको माह वाला घटाना है, वर्ष में से आपको वर्ष वाला घटाना है। घटाव में हम इस साइड से चलते हैं, लेकिन ये जो घटाव है जिसमें हम एज काउंट करते हैं उसमें हमें लेफ़्ट साइड से चलना होता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे एक दिन है, एक दिन में से दस दिन घटाना है, तो एक दिन में से दस दिन नहीं घटेगा, तो हम ये जो माह हमारा पड़ोसी है इससे उधारी लेंगे। इससे क्या लेंगे? उधारी ले लेंगे। तो उधारी कैसे लेंगे? ये माह में है और ये दिन में है, तो हमको ये क्या करेगा, एक माह उधार देगा। जिसके घर में चीनी है वो चीनी उधार देगा ना, तो इसके घर में महीना है ये महीना उधार देगा। एक महीना इससे उधार लिया, तो ये दस नंबर पे कौन सा महीना था? अक्टूबर। कौन सा था? अक्टूबर महीना था। इसने उधारी दिया इकतीस दिन। क्यों? क्योंकि अक्टूबर में होते हैं भाई इकतीस दिन, तो इकतीस दिन इसने उधारी दे दिया। इकतीस तो ये था और एक ये पहले से था, कितना हो गया? बत्तीस दिन हो गया। अब बत्तीस में से आपको दस घटाना है, ठीक है, बत्तीस में से दस माइनस करेंगे कितना हो जाएगा यहाँ पे आपका बाईस, ट्वेंटी टू, ठीक है। अब यहाँ पे माह महीना आ गया, ठीक है, यहाँ पहले दस महीना था, एक महीना उधार चला गया, अब कितना महीना बचा है? नौ। नौ में से नौ माइनस करना है तो ज़ीरो बच जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब यहाँ वर्ष है 2022 में से 1999 माइनस करना है, डायरेक्ट आप कर सको तो बहुत ही बढ़िया, डायरेक्ट नहीं कर सको तो हासिल लेंगे 12 हो जाएगा, 12 में से 9 माइनस करेंगे 3, यहाँ एक बचेगा अभी, तो हासिल ली 11, 11 में से 9 माइनस किया 2, यहाँ 10, ये 0 9 बचेगा, यहाँ 0 हो जाएगा, 9 में से 9 जाएगा, यहाँ एक बचेगा, एक में से एक जाएगा, 0 हो जाएगा। मतलब मोटे तौर पर आप यहाँ पे देखोगे तो आपको दिखेगा कि 22, 0 और 23 साल। इसका क्या मतलब हुआ? 23 साल 22 दिन। क्या मतलब हुआ? 23 साल या वर्ष बोल दो, 23 साल 22 दिन की मैं हो गई, 22 दिन मैं हो गई, 23 साल और 22 दिन की इस अकॉर्डिंग। अब यहाँ पे देखो एक जो बात कही गई थी कि 1 अक्टूबर 2022 से काउंट होगा, ये वाला दिन भी इसमें इंक्लूड किया जाए। ये बोल रहे हैं कि ये वाला दिन भी इंक्लूड होगा, 1 अक्टूबर वाला, ये वाला दिन, सॉरी ये 22 लिख, हाँ हाँ सही है सही है, ये यहाँ ये वाला दिन भी इंक्लूड होगा। तो हमको क्या कर देना है, दिन में से एक कम कर देना है, क्योंकि इसको भी यहाँ पे इंक्लूड कर रहे हैं। तो कितना हो जाएगा, 23 साल और 21 दिन की हो गई मैं, ठीक है। उम्र क्या थी, उम्र थी तेईस साल तक होना चाहिए था एक अक्टूबर 2022 को, और मैं तेईस साल से क्या हो गई, इक्कीस दिन ऊपर हो गई, मतलब मैं इससे क्या हूँ, बाहर हूँ। क्या हूँ, बाहर हूँ, फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकती। एक तरीका तो ये था, ठीक है। दूसरा आसान सा तरीका है गूगल करने का, वो मैं अभी आपको बताती हूँ। आपको फटाफट से गूगल पे जाना है। ये गूगल आ गया आपके सामने, इस पर आपको लिखना है age calculator. Age calculator लिख लेंगे। देखो ये एज लिखते ही कैलकुलेटर अपने आप आ गया है ऊपर, ठीक है। एज लिखते ही कैलकुलेटर अपने आप आ गया, ये ऊपर देखना है। इस पे मैंने क्लिक किया age calculator पे, ये आपके सामने आ जाएगा। इस ब्लू जो ये आपको साइन दिख रहा होगा इस पर क्लिक करेंगे तो इस टाइप से एक साइट आपके सामने खुलेगी। ऐसी काफ़ी सारी साइट है, किसी से भी देख सकते हैं आप। अब देखो डेट ऑफ बर्थ, शुरू में यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ लिखनी है आपको। ये जून दिया हुआ है, मुझे सितंबर करना है। ये तारीख कितनी तारीख का था मेरा जन्मदिन, दस तारीख का था, तो मैं दस तारीख करूँगी यहाँ पे। और यहाँ पे आपको क्या लिखा था मैंने, उन्नीस सौ निन्यानवे, ठीक है, छियानवे है मेरी, पर यहाँ समझाने के लिए आपकी एज के आसपास आने के लिए उन्नीस सौ निन्यानवे यहाँ पे लिखा है ताकि आपको समझ में आ जाए, ठीक है। अब age at the date of, कौन सी डेट पर अपने को देखना है, अपने को देखना है भाई एक अक्टूबर पर, तो अक्टूबर और एक करेंगे तो ये एक और 2022 का ही देखना था, ठीक है, ओके। अब क्या कर देना है, कैलकुलेट ये लिखा हुआ है ना, दिख रहा है सभी को, एक बार मैं शो कर देती हूँ। ये इस पर क्लिक करना है आपको, इस पर क्लिक कीजिए तो ये देखो जो अपनों ने निकाला था तेईस साल इक्कीस दिन, तेईस साल इक्कीस दिन की हो गई मैं। तेईस साल तक ही फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, इक्कीस दिन ऊपर हो गए, यानी कि मैं क्या हूँ, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया से बाहर हूँ, ठीक है। तो इस तरह से आप अपनी एज कैलकुलेट कर सकते हैं। जिन स्टूडेंट्स को अभी आर्मी का एग्ज़ाम देना है, यहाँ वहाँ इधर उधर पूछने के लिए परेशान नहीं होना पड़े आपको। और या फिर एक और काम कर सकते हैं, एकदम अच्छे से आपको कंफर्म ही करना है कि और ज़्यादा अच्छे से कंफर्म करें हम, तो आप अपने एआरओ के नंबर गूगल पे सर्च करें और अपने एआरओ में फ़ोन करके पूछ सकते हैं, ठीक है। बाकी सभी के लिए समान है, ऑल इंडिया के लिए एज समान है। आप इस तरह से अपनी एज चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो ये अभी एक अक्टूबर से बताया था, इसमें अगर कुछ चेंजेस किया जाता है तो आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। देखो अभी के लिए यही है, इसमें कुछ चेंजेस किया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा या आर्मी के द्वारा तो आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा कि एज और किस तारीख से कैलकुलेट होगी। अभी के लिए इतना बताया गया है, जो कि मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दे दी है। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करें और अपने साथियों के साथ शेयर करें ताकि कोई भी कन्फ्यूज़न ना बना रहे। एंड येस, कमेंट बॉक्स में जय हिंद जय भारत लिखें और सभी स्टूडेंट्स का सपोर्ट करें जो कि एज eligibility criteria में बाहर हो गए हैं, उनको उम्र में छूट दी जा सके। वो भी हमारे भाई हैं तो उनको सपोर्ट करें। और जिनके एग्ज़ाम बचे हुए हैं, एग्ज़ाम पेंडिंग रह गए थे, रद्द हो गए हैं, उनके एग्ज़ाम हो, इसमें भी उनका समर्थन करते रहें। Thank you so much. जय हिंद जय भारत।